Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए, सहायक समीक्षा अधिकारी UkAROtest सीरीज पार्ट थ्री है और इसमें भी आपको महत्वपूर्ण प्रश्न मिलेंगे लेटेस्ट पैटर्न पे और बहुत महत्वपूर्ण ये टेस्ट सीरीज है क्योंकि पूरे पचास क्वेश्चन मैं आपके लिए ला रहा हूँ हर टेस्ट सीरीज में बहुत मेहनत के साथ, और ये टेस्ट सीरीज बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगी आपके अपकमिंग ट्वेंटी नाइन दिसंबर वाले एग्जाम में। और साथ ही मैंने अभी आपको जो थोड़ी देर पहले इसका हल प्रश्न पत्र दिया है दो हज़ार सोलह वाला, ठीक है, उसको भी आप देख लें। दो हज़ार सोलह का जो मैंने पेपर दिया है यूकेपीएससी एआरओ का, ठीक है, तो उससे आपको ये आइडिया लगेगा कि जो यूकेपीएससी है वो किस तरह के क्वेश्चन पूछता है साइंस कंप्यूटर जीएस सेक्शन में, ठीक है, तो बहुत हेल्पफुल होगा। और साथ ही जितने भी टेस्ट सीरीज आ रहे हैं part one, part two, part three आज का है, इनको बिल्कुल स्किप ना करें। इसमें जो क्वेश्चन है लोक सेवा आयोग के पैटर्न पर उसी स्टैंडर्ड पर बनाए गए हैं और बहुत ज़्यादा मेहनत के बाद मैं आपके लिए लाता हूँ ये, तो आप लोग इसका लाभ उठाएं। देखिए निःशुल्क यहाँ पे आपको इस चैनल पर सभी जितनी भी परीक्षाएं होती है उत्तराखंड में, वो समूह गौ की हो, लोक सेवा आयोग प्रारंभिक हो, यार सब कुछ मिल रहा है आपको, तो आप लोग इसका लाभ उठाएं और शेयर भी कर दें ताकि कुछ ज़रूरतमंद बच्चे जो कोचिंग अफोर्ड नहीं कर पाते उन तक भी ये वीडियो पहुंच जाए, ये गाइडेंस पहुंच जाए और हो सकता है आपके एक कार्य की वजह से किसी दूसरे की ज़िंदगी बदल जाए। यही तो सेवा है, यही मानवता है। तो चलिए आज शुरू करेंगे ARO test series part three. पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विशेष कृषि उपज योजना मुख्य रूप से किससे संबंधित है? तो हमारे एक योजना चली थी राष्ट्रीय विशेष कृषि उपज योजना, तो बताना है इनमें से किससे रिलेट करती है वो। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है निर्यात योग्य कृषि उत्पाद से, ठीक है। तो निर्यात योग्य जो कृषि उत्पाद हैं इनको बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय विशेष कृषि उपज योजना शुरू की गई थी, मेनली इससे रिलेट करती है, वैसे तो हैं इसमें काफ़ी अभी पॉइंट। अगला देखिए, वर्ष उन्नीस सौ नौ का अधिनियम किससे संबंधित था? तो देखिए बहुत बार पूछा जाता है, उन्नीस सौ नौ का खासकर पूछा जाता है, ठीक है। इसके साथ साथ सेवनटीन सेवेंटी थ्री का रेगुलेटिंग एक्ट भी काफ़ी बार पूछा जाता है, इसके तहत जो भी कार्य वहाँ से क्वेश्चन निकल के आते हैं। और यूकेपीएससी एआरओ हाईकोर्ट का पेपर आप देने जा रहे हैं, जो कि अन्य डिपार्टमेंटल एआरओ की अपेक्षा थोड़ा अलग पैटर्न का है, जहाँ पे लीगल हिस्ट्री और लीगल ग्लॉसरी के क्वेश्चन आएंगे। तो इसको देखते हुए लीगल हिस्ट्री पे अपनी समझ बढ़ा के जाइएगा एग्जाम देने से पहले, ठीक है। जो भारत में चार्टर्ड एक्ट आए थे, भारत में जो संवैधानिक विकास का क्रम था वो कैसा था, किस प्रकार से ब्रिटिशर्स ने यहाँ पे संवैधानिक विकास किया था, बहुत ज़रूरी है आपके लिए ग्राउंड लेवल पे जानना इसको। तो उन्नीस सौ नौ का जो अधिनियम आया था दोस्तों, इसका संबंध था पृथक मताधिकार क्षेत्र के लागू करने से, ठीक है। और इस एक्ट को हम जानते हैं मिंटो मार्ले रिफॉर्म के नाम से, ठीक है, मिंटो मार्ले रिफॉर्म भी इसको कहा जाता है। तो क्वेश्चन बन सकता है मिंटो मार्ले रिफॉर्म किस वर्ष हुआ था, तो ये उन्नीस सौ नौ में हुआ था, ठीक है। और साथ ही यहाँ पर मुस्लिमों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र की भी व्यवस्था की गई इसी अधिनियम के अंतर्गत, ठीक है।
ग्यारह सौ चौरानवे के चंदावर के युद्ध में मोहम्मद गौरी ने किसे हराया था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो चंदावर का युद्ध हुआ था मोहम्मद गौरी और किसके बीच में? राइट आंसर है जयचंद के बीच में, ठीक है, ऑप्शन बी सही आंसर इसमें। तो जयचंद और मोहम्मद गौरी के बीच कन्नौज का नरेश था उस समय जयचंद, ठीक है, जिसमें क्या हुआ, जयचंद की हार हो गई और मोहम्मद गौरी विजित हो गया। इससे पहले ग्यारह सौ इक्यानवे और ग्यारह सौ बयानबे में मोहम्मद गौरी के युद्ध किसके साथ हुए? पृथ्वीराज चौहान के साथ, जिसमें इक्यानवे में गौरी हार गया था, लेकिन बयानबे में उसने पृथ्वीराज चौहान को हराया था, ठीक है। तो ये मोहम्मद गौरी के कुछ महत्वपूर्ण युद्ध हैं, ये याद रखें आप। इसके बाद मोहम्मद गौरी वापस लौट गया और उसने दिल्ली सल्तनत पे अपने एक गुलाम को काबिज कर दिया वहाँ पे, जिसका, जिसको हम जानते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक के नाम से, जिसने गुलाम वंश की शुरुआत की। फिर अगला देखिए, दिल्ली सल्तनत के किस वंश ने सबसे कम समय तक शासन किया? ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो दिल्ली सल्तनत को आप अच्छे से रीड करें दोस्तों, मैं बहुत बार इसके बारे में बताता हूँ। दिल्ली सल्तनत की जो ट्रिक है दोस्तों वो है जी के टी को सलाम, ठीक है, सलाम। इस ट्रिक को आप याद रखेंगे तो आपको पूरी दिल्ली सल्तनत याद हो जाएगी। जी के टी को सलाम, जी से आपका हो गया गुलाम वंश, के से आपका हो गया खिलजी वंश, टी से हो गया तुगलक वंश, सलाम के एस ए से हो गया आपका सैयद वंश, ठीक है, एल ए से हो गया लोधी वंश, उसके बाद लोधी वंश खत्म होता है, एम से आ जाता है मुगल वंश, फिर मुगल वंश की शुरुआत होती है। तो ये बहुत अच्छी ट्रिक है। तो खिलजी वंश, सबसे पहले गुलाम वंश की बात करते हैं तो गुलाम वंश के शासकों ने शासन किया बारह सौ छः से नब्बे तक, ठीक है। उसके बाद नब्बे से लेकर तेरह सौ बीस तक शासन किया खिलजी वंश ने। फिर तुगलक वंश का रहा तेरह सौ बीस से चौदह सौ चौदह तक, ठीक है, चौरानबे वर्ष। फिर उसके बाद सैयद वंश का शासन था चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन तक। फिर उसके बाद लोधी वंश का शासन था चौदह सौ इक्यावन से लेकर पंद्रह सौ छब्बीस तक। यानी कि दिए गए विकल्प के आधार पर सबसे कम शासन किया दिल्ली सल्तनत पे खिलजी शासकों ने, ठीक है। खिलजी वंश ने दोस्तों केवल बारह सौ नब्बे से लेकर तेरह सौ बीस तक शासन किया, यानी कि ओनली फॉर थर्टी ईयर्स, ठीक है, तीस साल। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। लॉर्ड डफरिन के वायसराय काल की एक महत्वपूर्ण घटना क्या थी? ठीक है, तो जब लॉर्ड डफरिन था भारत का वायसराय, इसके टाइम पर सबसे महत्वपूर्ण घटना क्या हुई? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना, ठीक है। भारत में जो राष्ट्रीय कांग्रेस है इसकी स्थापना हुई क्योंकि लॉर्ड डफरिन का जो कार्यकाल है वो है 1884 टू 1888, अठारह सौ चौरासी से अठारह सौ अट्ठासी तक भारत का वायसराय रहा लॉर्ड डफरिन। इसी के टाइम पर अठारह सौ पिचासी में राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई। बहुत अच्छा यहाँ पे ये सबसे महत्वपूर्ण घटना मानी जाती है डफरिन के कार्यकाल की, क्योंकि जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी दोस्तों ये क्षेत्रीय संगठन न होकर संपूर्ण भारत का एक राष्ट्रीय संगठन था। इससे पहले भी अन्य संगठन भारत में बन चुके थे, विभिन्न तरह की सभाएं बनी थी, संगठन बने थे, लेकिन लोकल लेवल पर बने थे। कोई मद्रास में बना था, कोई उत्तर भारत में बना था, कोई केरला में बना था। लेकिन जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस था ये अपनी तरह का भारत में सबसे पहला एक केंद्रीय संगठन था और इसके संस्थापक माने जाते हैं ए ओ ह्यूम, ठीक है, याद रखेंगे ए ओ ह्यूम को इसका संस्थापक माना जाता है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
निम्न में से कौन सा देश कैस्पियन सागर से सीमा नहीं बनाता? देखिए आप लोक सेवा आयोग की परीक्षा देने जा रहे हैं, ठीक है, तो इसके लिए थोड़ा आपको मैप रीडिंग का यहाँ पे अनुभव होना आवश्यक है। तो कैस्पियन सागर पे जो देश हैं, इसके तट पर कौन कौन से देश हैं वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो इनमें से कौन सा देश है जो कैस्पियन सागर को टच नहीं करता है? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन सी इराक, ठीक है। देखिए दोस्तों कैस्पियन सागर के तट पे जो देश हैं वो हैं अजरबैजान, ईरान, कजाकिस्तान, रशिया और तुर्कमेनिस्तान, ठीक है। जबकि मैं इराक की बात करूँ तो इराक पश्चिमी एशिया में स्थित है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कयाल क्या है? ठीक है, बहुत अच्छा वर्ड मिला है कयाल। दिए गए विकल्पों में से जो कयाल होता है वो क्या होता है? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, केरल के लैगून, ठीक है। तो लैगून तो आपको पता था लेकिन कयाल पता नहीं था। लैगून को केरल में कयाल कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। तो तभी थोड़ा आपको कनेक्शन आपको पता होना चाहिए, ठीक है। देखिए समुद्री जो समुद्री क्षेत्र होता है दोस्तों, यहाँ पे तटीय इलाकों का पानी सूखी ज़मीन में धीरे धीरे घुस जाता है, ठीक है। और इसी के किनारे पर क्या होता है, धीरे धीरे बालू जमने लगती है और बालू जमने के कारण वो जलीय भाग क्या होता है, समुद्र से अलग हो जाता है, मतलब एक अलग पार्ट लगता है हमें, झील टाइप का, ठीक है। और इसी प्रकार की जलीय आकृति को या झील को लैगून या लैगून झील कहा जाता है और इसी लैगून को केरला में कयाल कहते हैं, ठीक है। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? ठीक है, तो कौन सा सही सुमेलित है? माफ कीजिए, इसमें सही सुमेलित नहीं है होगा क्योंकि पूरा क्वेश्चन आ नहीं पाया। तो इनमें से कौन सा एक इनकरेक्ट है ये बताना है आपने, ठीक है। तो जो कैनियन होता है, कैनियन या खड्ड बोलते हैं ना हम इसको, खड्ड, कैनियन या खड्ड का निर्माण किससे होता है? नदी के द्वारा होता है, ये सही है। ज्यूजन जो होता है वो वायु के द्वारा बनता है, ये भी बिल्कुल सही है दोस्तों, ठीक है। इसके बाद इंसेल बर्ग जो होता है, इंसेल बर्ग जो आकृति होती है ये वायु अपरदन द्वारा बनता है, ठीक है। यहाँ पे हिमनद दिया है तो ये गलत हो जाएगा इसमें। और मोरेन जो होते हैं वो भी हिमनद ग्लेशियरों के तलहटी में बनते हैं। जैसे जैसे कि आपने ग्लेशियर में विजिट किया, बद्रीनाथ अगर आप गए हैं तो आपने देखा होगा जो बर्फ़ पिघलती है ना, बगैर बर्फ़ पिघलने के साथ क्या होता है, जो पहाड़ के निक्षेप होते हैं, मोटे कंकड़ बालू जो होती है वो तलहटी में जमा हो जाती है खिसकते खिसकते, उन्हीं निक्षेपों को मोरेन कहा जाता है। तो हिमनद भी सही है, जीजून वायु से होता है, कैनियन नदी खड्ड को बोला जाता है, और इंसेल वर्ग जो होते हैं ये भी वायु अपरदन से होता है, ठीक है। शुष्क और अर्ध शुष्क प्रदेशों में इस प्रकार के जो मैदान बने होते हैं वायु अपरदन द्वारा, उन्हीं को इंसेल वर्ग कहा जाता है। यहाँ पे हिमनद दिया है जो कि गलत है, तो ऑप्शन सी इसमें सुमेलित नहीं है। अगला स्ट्राम्बोली क्या है? ठीक है, स्ट्राम्बोली ये देखिए लूसेंट के क्वेश्चन है, लूसेंट सामान्य ज्ञान को अच्छे से रिवीजन करके जाएं लोक सेवा आयोग की परीक्षा से पहले, ठीक है। तो स्ट्राम्बोली है दोस्तों ज्वालामुखी, एक जागृत ज्वालामुखी, ठीक है। और स्ट्राम्बोली को देखिए उपनाम भी दिया जाता है ना, भूमध्य सागर का स्तंभ कहा जाता है इसको, क्योंकि ये जागृत ज्वालामुखी है, ठीक है। ज्वालामुखी आप जानते हैं ना, जिन ज्वालामुखी से लावा या अन्य पदार्थ कुछ समय या अंतराल में निकलते रहते हैं, उन्हें जागृत कहते हैं, ठीक है। जैसे ये स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी हो गया, ठीक है, एटना ज्वालामुखी हो गया और कोटापैक्सी हो गया इक्वाडोर वाला, ये सभी जागृत ज्वालामुखी के उदाहरण हैं। फिर इसके बाद देखिए अन्य ज्वालामुखी के भी प्रकार होते हैं, ठीक है, सुसुप्त ज्वालामुखी होता है, निष्क्रिय ज्वालामुखी होता है, तो एक बार देख के जाइए, प्रसुप्त ज्वालामुखी होता है, विलुप्त ज्वालामुखी। अगला देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जनसंख्या घनत्व कितना है, तो population density according to 2011 census, ठीक है, तो भारत का इसमें है 382 पर स्क्वायर किलोमीटर, यानी कि ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो प्रत्येक एक वर्ग किलोमीटर में रहने वाली जनसंख्या को ही जनसंख्या घनत्व कहा जाता है, ठीक है। अगर बात करी जाए भारत के किस राज्य का जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है, तो ये है बिहार। और भारत के सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है, तो ये अरुणाचल प्रदेश है, याद रखेंगे, भी महत्वपूर्ण पॉइंट है। अगला देखिए निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, यहाँ पे एक मिसमैच है, बताना कौन सा मिसमैच है इसमें। तो दोस्तों लिपुलेख उत्तराखंड सही है, ठीक है, रोहतांग हिमाचल प्रदेश सही है, रोहतांग है, सेठतांग दिख रहा है, रोहतांग है, पालघाट केरल में सही है, नाथुला जो दर्रा है अरुणाचल प्रदेश से गलत हो गया, नाथुला दर्रा दोस्तों सिक्किम में, कहाँ पे है, सिक्किम में। सिक्किम के दो फेमस दर्रे हैं ना, एक तो नाथुला है और दूसरा जेलेपला है, ठीक है, इसको याद रखें आप, नाथुला और जेलेपला। अगला देखिए संप्राय जो मैदान है ये किससे संबंधित है, ठीक है, संप्राय मैदानों का संबंध किससे है दिए गए विकल्पों में, तो संप्राय मैदान होते हैं दोस्तों ऑप्शन डी, नदी के द्वारा जो अपक्षय और अपरदन के कारण बनते हैं ना मैदान। नदी में देखिए आपको पता है नदी जैसे बहती है तो, तो जो मैदानी क्षेत्र होते हैं वहाँ पर अपक्षय और अपरदन के कारण मैदानों का निर्माण करती है, तो इन्हीं मैदानों को संप्राय मैदान कहा जाता है, ठीक है। और ध्यान रखेंगे ये जैसे उत्तर भारत का मैदान है, ठीक है, उत्तर का मैदान भी गंगा और जो उसकी सहायक नदियाँ उसके द्वारा निर्मित एक उपजाऊ मैदान है, संप्राय मैदान का ही उदाहरण है वो भी, और कृषि के लिए बहुत उपयुक्त माना जाता है। लेकिन नदी द्वारा लाई गई जो नवीन जलोढ़ मृदा होती है, ये भी क्वेश्चन बनता है हमेशा, जो नदी द्वारा लाई गई नवीन जलोढ़ मृदा होती है उसको बोलते हैं खादर, ठीक है। और जो पुरानी जलोढ़ मृदा होती है उसको बोलते हैं बांगड़, बांगर, ठीक है, याद रखें, पुरानी जलोढ़ मृदा कहलाती है बांगर, नवीन जलोढ़ मृदा कहलाती है खादर। तो उत्तर का मैदान जो है खादर मिट्टी से भरपूर है, इसलिए बहुत अच्छी खेती होती है वहाँ पे। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र टोडा जनजाति का मूल निवास क्षेत्र है? तो टोडा बहुत बार पूछा जाता है, तो टोडा जनजाति स्पेशली तमिलनाडु के आसपास के राज्यों में, मेनली तमिलनाडु में रहती है, पशुपालक जनजाति है। और जो वहाँ पे रेंज फैली हुई है Nilgiri range, option C Nilgiri की पहाड़ियाँ, ठीक है। अगला देखिए रास तनुरा तेल शोधनशाला कहाँ स्थित है? तो रास तनुरा तेल शोधनशाला कहाँ स्थित है निम्नलिखित देशों में से, ठीक है। तो रास तनुरा तेल शोधनशाला दोस्तों ये फारस, फारस की जो खाड़ी है ना, ठीक है, फारस की खाड़ी के निकट है ये सऊदी अरब में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सऊदी अरब, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला देखिए राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल कितना होता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है।
तो देखिए पहले तो मैं बात करूँ भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, ठीक है, इसकी स्थापना हुई थी अक्टूबर, कई बार क्वेश्चन बनता है उन्नीस सौ तिरानवे में, ठीक है। और जो इसके अध्यक्ष होते हैं इसका कार्यकाल होता है पाँच वर्ष का, ऑप्शन सी, ठीक है। मूल कर्तव्यों का उल्लेख संविधान में कब किया गया था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जो हमारी फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं इनका उल्लेख संविधान में कब हुआ था? ठीक है, तो देखिए जब हमारा संविधान लागू हुआ दोस्तों 26 जनवरी 1950 को, तब संविधान में मूल कर्तव्यों का उल्लेख नहीं था। लेकिन उसके बाद जो हमारा मिनी संविधान जिसको बोलते हैं हम बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में जो हुआ था, इसके द्वारा संविधान में मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बयालीसवां संविधान संशोधन। राज्य और केंद्र सरकार को प्राधिकार प्राप्त होता है, ठीक है। तो राज्य की और जो केंद्र की सरकार है इनको प्राधिकार जो मिले हैं ये कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो ये मिलते हैं दोस्तों भारत के संविधान से। ऑप्शन ए सही आंसर है। संविधान ने इन्हें प्राधिकार दिए हैं, जो भी इनके राइट्स हैं। निम्न में से किसे एक दबाव समूह माना जा सकता है? ठीक है, इनमें से कौन सा है दोस्तों जिसको दबाव समूह माना जा सकता है? तो साफ पता चल रहा है इनमें से दबाव समूह माना माना जाता है मजदूर संघ के सदस्य, ठीक है। तो मजदूर संघ के जो सदस्य होंगे दबाव समूह रूप के रूप में माने जाते हों। बाकी लोकसभा सदस्य, पंचायत सदस्य, मंत्रिमंडल सदस्य, यहाँ पे तो आपको पता ही है भारत में राजनीति का जो पखवाड़ा है उसमें जाते ही मतलब आदमी आसमान में गोते लगाने लगता है, ठीक है। लेकिन जो कंडीशन यहाँ पे बिलो है वो मजदूर संघ की, मिडिल क्लास लोगों की, आम आदमी की, आम जन की है। अगला देखिए, वस्तु एवं सेवा कर एक टास्क फोर्स द्वारा प्रस्तावित किया गया था जिसके अध्यक्ष कौन थे? तो यहाँ पे बात हो रही है वस्तु एवं सेवा कर की, ठीक है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स की बात हो रही है यहाँ पे जीएसटी की। तो जीएसटी के लिए एक टास्क फोर्स बनाई गई थी और उसके अध्यक्ष किसको बनाया गया था? तो इसके अध्यक्ष थे विजय केलकर, ठीक है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। देखो देखिए दोस्तों, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो विजय केलकर ने ही, जो विजय केलकर समिति थी, इन्होंने ही जीएसटी का सुझाव दिया था। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि सबसे पहले जीएसटी का सुझाव देने वाला कौन था? ये तो विजय केलकर थे, ठीक है। हैली नेशनल पार्क की स्थापना कब हुई थी? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो हैली नेशनल पार्क की स्थापना हुई थी 1936 में, ठीक है। कहाँ पे हुई थी? नैनीताल और पौड़ी में, नैनीताल पौड़ी में, ठीक है, फैला हुआ है, समझ ही गए होंगे। मैं बात कर रहा हूँ जिम कार्बेट नेशनल पार्क की। देखिए सबसे पहले 1936 में जब इस पार्क की स्थापना हुई तो इसका नाम हैली नेशनल पार्क था। उसके बाद जब भारत आज़ाद हुआ दोस्तों, इसका नाम रखा गया रामगंगा नेशनल पार्क। उसके बाद 1957 में मशहूर पर्यावरणविद और नरभक्षी बाघों के शिकारी जिम कार्बेट को श्रद्धांजलि देने हेतु इस पार्क का नाम हुआ जिम कार्बेट नेशनल पार्क, ठीक है। डी डी शर्मा को हम किस रूप में जानते हैं? तो डी डी शर्मा का संबंध किससे है दोस्तों दिए गए विकल्पों में?
तो डी डी शर्मा का संबंध है दोस्तों हिमालयी बोलियों के विशेषज्ञ हैं, ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है, हिमालयी बोलियों के विशेषज्ञ तौर पर। अगला देखिए, हिमालयी समाज संस्कृति तथा पर्यावरण पर आधारित पत्रिका पहाड़ कहाँ से प्रकाशित होती है? तो बहुत बार क्वेश्चन मैंने करवाया UttarakhandGk वन लाइनर में भी आपको ये क्वेश्चन मिला होगा। पहाड़ जो पत्रिका प्रकाशित होती है दोस्तों ये नैनीताल से होती है, ठीक है, ऑप्शन सी सही आंसर है। चलिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए जो पहाड़ है, पहाड़ जो पत्रिका है इसके संपादक कौन है, ठीक है, इनका एनजीओ भी है, बहुत बार ये रिपीट किया है मैंने आपसे। कौन सा कत्यूरी, माफ़ कीजिएगा, कौन कत्यूरी राजाओं की कुलदेवी के रूप में पूजी जाती थी? तो कत्यूरी राज रहा उत्तराखंड में, आपको बताया कत्यूरियों की जो कुलदेवी थी वो कौन थी दिए गए विकल्पों में। तो बहुत सिंपल है, right answer is Nanda Devi, option D. Himalaya art पुस्तक किसकी रचना है? तो किसने लिखी है हिमालय आर्ट नामक पुस्तक? तो ये लिखी गई है ऑप्शन बी जी सी फ्रेंच के द्वारा, ऑप्शन बी सही है, जी सी फ्रेंच। नेक्स्ट देखिए, किसे चंदवंश का तुगलक कहा जाता है? तो देखिए उत्तराखंड हिस्ट्री, चंदवंश, पंवार वंश, गोरखा शासन, ये पूरा विस्तृत कोर्स मिलेगा आपको Unacademy लर्निंग ऐप पर, ठीक है। Unacademy पर जाइए, जिसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो देखिए सबसे बड़ी लर्निंग एप्लीकेशन है आज की डेट में Unacademy, तो वहाँ पे मैंने ये कोर्स दिया है बड़े ही सरल और संक्षिप्त तरीके से। एक बार पढ़ेंगे तो आपको सब फैक्ट याद हो जाएंगे, क्यों इसको चंदवंश का तुगलक कहा जाता है ये बातें भी पता चल जाएंगी। और इस शासक का नाम है देवी चंद, ऑप्शन बी। श्री गुरु राम राय जी का देहरादून आगमन कब हुआ था? तो गुरु राम राय जी आए थे ना देहरादून में, फिर इनको तीन गांव दान में मिले थे, ठीक है, और ये वर्ष था सोलह सौ निन्यानवे। तो आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, ठीक है, ऑप्शन डी। ठीक है, अब कमेंट बॉक्स में बताइए मेरे को जो गुरु राम राय जी थे इनको किसने ज़मीन दान की थी, किसके टाइम पे आए थे, किस पंवार शासक के टाइम पे ये आए थे देहरादून में। कुमाऊं क्षेत्र का प्रथम ब्रिटिश आयुक्त कौन था? तो कुमाऊं का पहला ब्रिटिश आयुक्त कौन था? या ब्रिटिश आयुक्त जानते हैं ना, आयुक्त किसको बोलते हैं? कमिश्नर को, ठीक है। तो पहला कमिश्नर कौन था? Edward Gardner, option C. Uttarakhand अल्पसंख्यक कल्याण तथा वक्फ विकास निगम की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ये क्वेश्चन भी मैंने कराया। देखिए जितने क्वेश्चन आपको मिलते हैं यहाँ पे सब UttarakhandGk वन लाइनर में है, ई बुक में भी है, सीरीज में भी है। तो उत्तराखंड अल्पसंख्यक कल्याण तथा वक्फ विकास निगम, इसकी स्थापना हुई थी छः जनवरी दो हज़ार पाँच, ऑप्शन ए सही आंसर है, छः जनवरी को, ठीक है, छः जनवरी दो हज़ार पाँच को। भारतीय इतिहास में अलकनंदा का दूसरा नाम क्या है? तो अलकनंदा जो नदी है हमारे राज्य में, इसको भारतीय इतिहास में दूसरा नाम दिया गया है, किस नाम से संबोधित किया गया? तो यह हिरण्यवती, ऑप्शन है। अमर शहीद केसरी चंद को अंग्रेजों द्वारा फांसी कब दी गई थी? तो केसरी चंद जी को अंग्रेजों द्वारा फांसी दी गई थी दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तीन मई उन्नीस सौ पैंतालीस को।
नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा वेब ब्राउज़र नहीं है, ठीक है। तो हाल में ही देखिए मैंने आपको जब उत्तराखंड हाईकोर्ट क्लर्क का आपका एग्जाम था उससे पहले दो तीन टॉपिक दिए थे सूचना और प्रौद्योगिकी के, वहाँ पर मैंने डिटेल में बताया था वेब ब्राउज़र क्या होता है, सर्च इंजन क्या होता है, प्रोटोकॉल कौन कौन से होते हैं, ठीक है, और संक्षिप्त शब्दावली भी बताई थी मैंने वहाँ पे, तो वो एक बार देख लीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है। तो दिए गए विकल्पों में से देखिए ओपेरा है, विवाल्डी है, मोजिला फायरफॉक्स है, गूगल ऐप्स वेब ब्राउज़र नहीं है, ठीक है, गूगल क्रोम है, लेकिन गूगल ऐप्स के अंतर्गत कोई भी ऐप आ सकती है, कोई भी एप्लीकेशन आ सकती है। तो ये सभी वेब ब्राउज़र, इसके साथ साथ इंटरनेट एक्सप्लोरर और साथ ही यूसी ब्राउज़र, ये भी वेब ब्राउज़र हैं, ठीक है। एक बार देख लीजिएगा, वो टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण है। अगला देखिए, कंप्यूटर सुरक्षा के संदर्भ में क्रैकर्स किस नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। तो क्रैकर्स जो शब्दावली है कंप्यूटर सुरक्षा में, ये किसके लिए यूज़ होती है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों option A, black hat hackers जो होते हैं, ठीक है। कंप्यूटर तथा नेटवर्क की सुरक्षा पद्धति में सेंध लगाकर या किसी अनाधिकृत सॉफ्टवेयर द्वारा पासवर्ड प्राप्त करके इनका इस्तेमाल किसी अवैध कार्य के लिए करना ही कहलाता है हैकिंग या हैकर, और इसे बोला जाता है ब्लैक हैट हैकर्स, ठीक है। ऑप्शन ए सही आंसर है। अगला देखिए, डक डक गो क्या है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पे, ठीक है। डक डक गो, तो जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि आप सूचना प्रौद्योगिकी वाला टॉपिक ज़रूर देखिएगा, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण है वो। भाग दो में मैंने आई थिंक ये डिस्कस किया था, हाल में ही दिया था वो वीडियो मैंने। तो डक डक गो देखिए एक सर्च इंजन है, जैसे गूगल एक सर्च इंजन है ना, ठीक है, बिंग हो गया, बिंग भी एक सर्च इंजन है, वैसे गूगल सबसे बड़ा सर्च इंजन है आज की डेट में, डक डक गो भी एक सर्च इंजन है, ठीक है, ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, निम्न में से कौन सा मरुस्थल है, तो इनमें से दिए गए विकल्पों में मरुस्थल कौन सा है? तो मरुस्थल का जो एरिया होगा यहाँ पे देखिए असम, मध्य भारत, गंगा क्षेत्र, ये तो वैसे एलिमिनेट हो गई, ये होंगे नहीं। सिंधु का जो क्षेत्र है, ठीक है, सिंधु का जो पंजाब, हरियाणा, राजस्थान वाला फैला हुआ क्षेत्र है सिंधु क्षेत्र, इसी को यहाँ पे मरुस्थल में हम लेंगे, ठीक है, ऑप्शन ही हो जाएगा इसका। अगला देखिए, हरे पौधों द्वारा प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में प्रयुक्त सौर ऊर्जा का रूपांतरण किस रूप में होता है? तो जब फोटोसिंथेसिस की, फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया होती है दोस्तों, यहाँ पे सौर ऊर्जा जो होती है वो किसमें कन्वर्ट हो जाती है? तो ये हो जाती है ऑप्शन ए, रासायनिक ऊर्जा में, ठीक है, पौधे भोजन बनाते हैं ना इसी क्रिया में। अगला देखिए, स्वतंत्र भारत में पहली बार संसदीय सचिव का पद किस वर्ष सृजित किया गया था? ये भी अच्छा क्वेश्चन है। पहली बार संसदीय सचिव का पद कब सृजित किया गया था? तो ये उन्नीस सौ बावन में किया गया था। ऑप्शन बीस का सही आंसर है, ठीक है, उन्नीस सौ बावन। अगला देखिए, कोशिका के विषय में कौन सा कथन सत्य है? ठीक है, कोशिका के कथन में कौन सा कथन सत्य है? बाकी असत्य है, एक कथन इसमें सत्य है।
ठीक है, तो इसका राइट आंसर जगह ऑप्शन है किसी ऊतक की कोशिकाएं समान होती हैं, ये सही है। बाकी किसी भली भांति व्यवस्थित जीव में कोशिकाओं का आकार साइज समान होता है, ये गलत है। ठीक है, साइज समान नहीं होता। सभी कोशिकाओं में केंद्रक होता है, गलत है बिल्कुल। सभी कोशिकाओं की आकृति गोल होती है, ये भी गलत है। ठीक है, केवल जो है ऊतक की जो कोशिकाएं हैं वो समान होती हैं। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए आधुनिक भारतीय समाज के जन्मदाता माना जाता है राजा राम मोहन राय को। ठीक है, और राजा राम मोहन राय की मैं बात करूँ तो इनका जन्म बंगाल में हुआ था 1722 में, ब्राह्मण परिवार से रिलेट करते थे ये। ठीक है, भारत में देखिए जो सती प्रथा थी उसको बंद कराने में इनकी कहीं ना कहीं महत्वपूर्ण भूमिका रही थी। तो इसलिए देखिए जो मुगल सम्राट था अकबर द्वितीय, ठीक है, इन्होंने इसने ही इसे राजा की उपाधि दी थी इन्हें। ठीक है, अकबर द्वितीय ने राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी थी। भारतीय नवजागरण का जनक भी कहा जाता है इनको। ठीक है, अगला देखिए निम्न में से कौन सा प्रदूषक ओजोन परत के क्षय के लिए उत्तरदायी है? तो ओजोन परत जो क्षय हो रही है दोस्तों, ओजोन परत खत्म हो रही है, इसके लिए कौन सा रीजनेबल यहाँ पे पदार्थ है, कौन सा प्रदूषक है ये? तो ये ऑप्शन है सी एफ सी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ठीक है, सी एफ सी की अधिकता के कारण ही ओजोन परत का ह्रास हो रहा है। और सर जो एक क्वेश्चन और निकलता है यहाँ से, जो ओजोन छिद्र है ये पृथ्वी पर कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है अंटार्कटिका में। ठीक है, याद रखें। अगला देखिए दिल्ली लखनऊ मार्ग पर चलने वाली देश की पहली निजी ट्रेन का नाम क्या है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। भारत की पहली प्राइवेट ट्रेन है दोस्तों ये, दिल्ली लखनऊ मार्ग पर चल रही है और इसका नाम है तेजस। करंट अफेयर में बताया था मैंने कब से शुरू हुई थी, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें तेजस ट्रेन का उद्घाटन किस तिथि को हुआ था। एजेंडा 21 किससे संबंधित है? अच्छा क्वेश्चन है। तो एजेंडा 21 बहुत बार पूछा गया पूर्व में एग्जाम। ठीक है, तो इसका संबंध है पर्यावरण से, ऑप्शन डी। देखिए भारत में पहली बार राष्ट्रीय जनसंख्या नीति कब तैयार की गई थी? पहली बार पूछा जा रहा है उसमें। ठीक है, तो पहली बार राष्ट्रीय जनसंख्या नीति तैयार हुई थी अप्रैल 1976 में, ऑप्शन ए सही आंसर है। कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता किसने की थी? अच्छा क्वेश्चन है। तो कैबिनेट मिशन आपको पता है दोस्तों, ठीक है, 1946 में आया था कैबिनेट मिशन संस्तुति के लिए, और इसमें 3 सदस्य थे और अध्यक्षता की थी इसकी सर पैथिक लॉरेंस ने। ठीक है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, सर, सर पैथिक लॉरेंस सचिव थे। भारत में जमींदारी व्यवस्था को लागू करने वाला व्यक्ति कौन था? ठीक है, तो दिए गए विकल्पों में से किस वायसराय ने, ठीक है, गवर्नर जनरल बोलेंगे यहाँ पे, तो इसने जमींदारी व्यवस्था को लागू किया था। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए लॉर्ड कॉर्नवालिस। ठीक है, तो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने जमींदारी व्यवस्था को लागू किया था। इस व्यवस्था को एक और नाम से जाना जाता है, इस्तमरारी बंदोबस्त, ठीक है, इस्तमरारी बंदोबस्त किसने शुरू किया था अगर क्वेश्चन आता है तो ये सेम इसी से रिलेट करता है। सत्रह सौ तिरानवे में इस जमींदारी व्यवस्था को लागू किया था लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। लॉर्ड कॉर्नवालिस से एक क्वेश्चन और निकल के आता है दोस्तों, भारत में आ, सिविल सेवा का जनक किसे कहा जाता है? ठीक है, तो नागरिक सेवा का जनक भी लॉर्ड कॉर्नवालिस को ही कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसने अपने टाइम पे जिले के जो कलेक्टर थे ना उनको सभी अधिकार दे दिए गए दे दिए थे, ठीक है, तो इसीलिए इसे नागरिक सेवा का जनक भी कहा जाता है भारत में। पौधे के किस भाग से कहवा प्राप्त होता है? तो कहवा जो कॉफ़ी की बात हो रही है यहाँ पे, कॉफ़ी ट्री की, तो कहवा प्राप्त होता है बीज से, ठीक है, इसी से आपके लिए प्रिपेयर होती है फिर कॉफ़ी। कॉफ़ी से अब बात आती है कि भारत का कौन सा राज्य सर्वाधिक कॉफ़ी का उत्पादन करता है, तो ये कर्नाटक है। अगला देखिए, महान नृत्यांगना सितारा देवी का संबंध किस नृत्य से था? तो दिए गए विकल्पों में बताना आपने सितारा देवी का संबंध किस नृत्य से था। अच्छा क्वेश्चन है, देखिए यहाँ से भी क्वेश्चन निकल के आते हैं कभी कभी कि कौन सा यहाँ पे किस वाद्य यंत्र से संबंधित है या कौन सा व्यक्ति किस नृत्य से संबंधित है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ सितारा देवी का तो इनका संबंध है कथक से। कथक जो है उत्तर भारत का ये क्लासिकल डांस है, उत्तर भारत का, ठीक है। भरतनाट्यम जो है तमिलनाडु का क्लासिकल डांस है। कथकली जो है केरला का क्लासिकल डांस है, केरला का और है मोहिनीअट्टम वगैरह बहुत से अट्टम है वहाँ पे, ठीक है। अट्टम से संबंधित जो भी आता है वो आप केरला करते हैं, टेंशन ना लें। वायुमंडल में किस परत में उल्का पिंडों का निस्तारण होता है, ठीक है, तो कौन सी परत है जिसके में उल्का पिंड आगे समाप्त हो जाते हैं, तो ये होती है मध्यमंडल, ऑप्शन डी, ठीक है। तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। तो थोड़ा वायुमंडल की परतों के बारे में डिस्कस करते हैं संक्षिप्त में। सबसे पहले क्षोभ मंडल होता है दोस्तों। क्षोभ मंडल में समस्त मौसम संबंधी घटनाएं होती हैं। समताप मंडल जो होता है, समताप मंडल में देखिए आपका ओजोन जो परत है यहीं पे रिलेट करती है, समताप मंडल और मध्य मंडल के बीच में ही है वो। समताप मंडल में मेनली बहुत होता है आइडल कंडीशन होते हैं प्लेन वगैरह उड़ने के लिए, जो वायुयान होते हैं वो इसी मंडल में उड़ते हैं ज़्यादातर, ठीक है। इसके बाद फिर मध्य मंडल आ जाता है। मध्य मंडल में ये उल्का पिंडों का निस्तारण होता है, ठीक है। इसके बाद देखिए ये आयन मंडल आता है, तो रेडियो तरंगों को परावर्तित करती है आयन मंडल, ठीक है। जो आप आज हम लाइव टेलीकास्ट देख पाते हैं टीवी पर, रेडियो जो हम न्यूज़ सुन पाते हैं वो इन्हीं के कारण होता है, रेडियो तरंगों का परावर्तन करती है आयन मंडल। उसके बाद लास्ट जो होता है दोस्तों वो होता है बहिर्मंडल, एग्जोस्फीयर, ठीक है। तो बहिर्मंडल में देखिए फिर बहिर्मंडल में अंतरिक्ष शुरू हो जाता है यहाँ पे, ठीक है। तो धूल गुबार से भरी हुई है, हीलियम की प्रधानता है बहिर्मंडल में, ध्यान रखेंगे। अगला देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के साथ इंडिया एसोसिएशन का विलय किस सन में हुआ था, ठीक है। तो देखिए इंडिया एसोसिएशन आदि जो थे, जैसा कि मैं अभी आपको बता चुका हूँ, भारत में जो पहला केंद्रीय संगठन था वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ही थी। उससे पहले बहुत से संगठन बने लेकिन वो क्षेत्रीय लेवल के थे। तो इसलिए जैसे कांग्रेस बनी तो कांग्रेस में जितने भी क्षेत्रीय संगठन थे उनका विलय होते गया। इसी क्रम में इंडिया एसोसिएशन का भी विलय हुआ था, ठीक है। और इंडियन एसोसिएशन का जो विलय हुआ था दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, ठीक है, 1886 में, ठीक है। देखिए 1885 में कांग्रेस बनी थी, ए ओ ह्यूम ने स्थापना की, वही संस्थापक माने जाते हैं, लॉर्ड डफरिन था उस टाइम पे। उसके बाद देखिए जो भारत के क्षेत्रीय संगठन थे उनको लगा यार ठीक बात है, अगर एक केंद्रीय संगठन होगा तो उसका इम्पैक्ट ज़्यादा पड़ेगा किसी भी आंदोलन में, कोई भी सामाजिक गतिविधियां हैं। अगर हम क्षेत्रीय दलों में ही काम करते रहे तो एक पार्टिकुलर एरिया में ही काम कर पाएंगे, पूरे देशव्यापी कार्य नहीं होगा, देशव्यापी आंदोलन नहीं होगा, देशव्यापी राजनीतिक जनचेतना नहीं होगी। इसलिए जो क्षेत्रीय संगठन थे धीरे धीरे इनका विलय होते रहा कांग्रेस में, ठीक है। 1886 में इंडियन एसोसिएशन का विलय हुआ था कांग्रेस में। Poverty and un-British rule in India नामक पुस्तक किसने लिखी थी? तो poverty and un-British rule in India ये पुस्तक थी दादा भाई नौरोजी की, ठीक है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। नौरोजी ने ही ड्रेन ऑफ वेल्थ का सिद्धांत भी दिया था, यानी कि धन निकासी सिद्धांत। उन्होंने बताया था कि कैसे अंग्रेज भारत की संपत्ति लूट कर ले जा रहे हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और लास्ट क्वेश्चन है टेस्ट सीरीज का, देखिए यहाँ पे लीगल ग्लॉसरी का क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए लीगल ग्लॉसरी बहुत बड़ा हो जा रहा है दोस्तों, इसको मैं अब ऐसा करूंगा कि जल्दी लीगल ग्लॉसरी को जो है पीडीएफ फॉर्मेट में आपसे शेयर कर दूंगा मैं टेलीग्राम चैनल पे या किसी अन्य माध्यम पे आपको सूचित भी कर दूंगा मैं, ठीक है। तो लीगल ग्लॉसरी का क्वेश्चन है, यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है वह व्यक्ति जो जेल से प्रतिवादी को छुड़ाने के लिए जमानत की राशि का भुगतान करने के लिए उत्तरदायी हो क्या कहलाता है, ठीक है। अगर किसी व्यक्ति को जेल से छुड़ाना है किसी दूसरे व्यक्ति ने, तो जो दूसरा व्यक्ति होगा वो जमानत की राशि का भुगतान करेगा, उसके लिए उत्तरदायी है, तो उस व्यक्ति के लिए क्या शब्द यूज करेंगे इसमें, ठीक है। तो प्रतिवादी को जेल से छुड़ाने के लिए जमानत की राशि भुगतान करने वाला व्यक्ति या उत्तरदायी व्यक्ति कहलाता है बेल बॉन्ड्समैन, ठीक है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है बेल बॉन्ड्समैन। यही होती है लीगल ग्लॉसरी, ठीक है। ऐसे प्रकार के शब्द आते हैं लीगल ग्लॉसरी के अंतर्गत, जो कि कोर्ट की आमचाल भाषा में यूज होते हैं, ठीक है। तो जल्दी मैं कोशिश करूंगा इसको दे पाऊँ आपको, ठीक है। तो ये था दोस्तों आज UkAROtest series part 3। कितना स्कोर किया आपने कमेंट कीजिएगा, बिल्कुल मिस ना कीजिएगा इस सीरीज़ को। बहुत मेहनत से, बहुत एनालिसिस और सर्च करके मैं आपके लिए क्वेश्चन बनाता हूँ, तो आप लोग अच्छे से इनका लाभ उठाएं और बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेंगे क्वेश्चन आपके आगामी परीक्षा में, ठीक है। तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। कोई डाउट क्वेरी हो तो पूछ सकते हैं। साथ ही जो एआरओ का मैंने आपको पेपर दिया था प्रीवियस 2016 का प्री वाला, वो एक बार देख लें, ठीक है। 2014 का भी जल्दी दूंगा, तब तक आप लोग अच्छे से स्टडी करें, खूब रिवीजन करें। जल्दी मिलता हूँ मैं आपको।